आपका स्वागत है आज हम देखेंगे scale entity क्या है डाउन कीजिए यह है scale entity scale entity क्या होता है इसमें हम अपनी current drawing को चाहिए तो हम बढ़ा दें या तो scale कम कर दें उसकी हमारे requirement के हिसाब से तो select करते है scale entities अब हम सारे parts को select करते है सारे parts को select किया है अब हम यहाँ पहले एक point select करते हैं किस point पर चलो यहाँ हमने एक point select कर दिया अब यहाँ देखेंगे यह drawing हमारी छोटी हो गई हम बढ़ा करना चाहते हैं two times यह देखेंगे अब हमारी scale drawing है वो two times बढ़ी हो गई पहली बाली drawing से अगर हम इस पर copy पर click करेंगे तो यह दोनों मौजूद होगी select अब यहाँ पहली drawing भी दिखा रही है अगर हम पहले यह number of copies है कितनी number of copies चाहिए अगर आपको ज्यादा चाहिए तो देखेंगे दो हो गई आपको और ज्यादा चाहिए तो तीन हो गई तो हमें सिर्फ एक ही number of copies चाहिए ओके तो यह देखेंगे इस drawing को हमने दूगुना कर दिया और यह copy किया है undo कीजिए अब फिर से scale entity select कीजिए अब कोई point select कीजिए scale about हमने यहाँ एक point select किया तो यह देखिए अब यह जो हमारी drawing है वो बड़ी हो गई लेकिन हम छोटी करते हैं इसे 0.5 गुना यह देखिए अब हम यह copy uncheck ही रखेंगे ताकि यह गायब हो जाए और यह सिर्फ मौजूद रहे जो हमारी छोटी drawing है ओके यह देखिए अब हमारी drawing और छोटी हो गई यही फाइदा है scale entities का कि आप drawing को large कर सकते हैं छोटी कर सकते हैं जैसी आपकी requirement है उमीद कर दें यह video आपको पसंद आया होगा खर टोटी कर सकते हैं